हेलो बच्चों, आज हम हिंदी का पाठ 11 Ghamandi Hawa पढ़ेंगे। इस पाठ में हमें बताया गया है कि हमें कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए और किसी को भी अपने से कम नहीं समझना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि दूसरे व्यक्ति में आपसे ज़्यादा गुण हो, इसलिए हमें कभी घमंड नहीं करना चाहिए। अब हम इस पाठ को पढ़ेंगे। इस पाठ में हवा और सूरज आपस में बातें कर रहे हैं और हवा अपने आप को बहुत बलवान समझती है। अब हम इस पाठ को पढ़ेंगे। हवा कहती है, आज फैसला हो जाए कि हम में से अधिक बलवान कौन है। और सूरज कहता है, पर इसका फैसला कैसे होगा? अब हवा कहती है, नीचे उस व्यक्ति को देख रहे हो, जो भी उसका कंबल हटा देगा वही अधिक बलवान होगा। अब सूरज कहता है, ठीक है, पहले तुम कोशिश करो। अब हवा क्या करती है? हवा अपने आप को बहुत बलवान समझती है, इसलिए वो बहुत तेज हवा चला देती है, आंधी चला देती है। लेकिन वो व्यक्ति क्या करता है? वो व्यक्ति कंबल को नहीं हटाता है। मैं तो थक गई, अब आप कोशिश कीजिए। अब उसको कहती है सूरज को कि मैं तो थक गई हूँ, अब आप कोशिश करो। अब सूरज की बारी आती है। अब सूरज क्या करता है? धीरे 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 अपनी गर्मी को बढ़ा देता है। वो इतनी गर्मी को बढ़ा देता है कि जो वो व्यक्ति है वो कंबल को उतार देता है। क्योंकि अगर आपको गर्मी लगती है तो आप भी क्या करते हो, अगर आपने कोई जैकेट डाली हुई है या मोटा कपड़ा डाला हुआ है, आप उसको उतार देते हो। ऐसे ही उसको इतनी गर्मी लगती है उस व्यक्ति को कि वह उस कंबल को उतार देता है। तो अब हवा क्या कहती है, क्षमा कीजिए, मैं समझती थी कि मेरे प्रचंड रूप से इसका कंबल उड़ जाएगा। सूरज कहता है, अपनी शक्तियों पर कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए। अब इस पाठ से हमें शिक्षा मिलती है कि हमें भी कभी घमंड नहीं करना चाहिए। हो सकता है कि दूसरे व्यक्ति में हमारे से ज़्यादा ताकत हो, बल हो या गुण हो। अब आप इस पाठ को पढ़ें।